अरे वो बोली कि वो बंदी चली गई अपना दुकान छोड़ के टर्कोइज वाला कि इसको आधा कर दो, हाफ दाम में बेचना, मैं एक हफ्ते में आती हूँ। वो चली गई दुकान छोड़ के। वो जब वापस आई तो देखी कि सब बिक गया, एक दो बचा है। तो वो अपनी फ्रेंड से बोली कि देखिए दाम आधा कर देने से कितना अच्छा हुआ, मतलब अ, बिक गया सारा सामान। तो उसकी फ्रेंड बोलती है ओ माय गॉड, मुझे नहीं पता था तुमने आधा बोला था करने, मुझे लगा तुमने डबल कहा था करने के लिए, तो मैंने डबल किया और तब बिक गया ये सारा। तो वो बता रही थी कि यही होता है, लोग यही समझते हैं कि जो चीज़ महँगी है वो अच्छी है, मतलब अच्छा वैल्यू मिल रहा है।
Hi guys, welcome back in another video of Sudarshan Chakra. I hope आप सभी ने लास्ट वीडियो देखा ही होगा। सो, अभी जो आपने ऑडियो सुनी है उसमें आपको पता चल ही रहा होगा कि महँगी चीज़ों का कितना वैल्यू होता है, वो कितनी वर्दी होती है, राइट? सो अंजना मैम के चैनल के कमेंट्स में बहुत लोगों के कमेंट्स आते हैं कि मैम आपने इतना प्राइस क्यों बढ़ा दिया है, आप फिफ्टी थाउजेंड क्यों चार्जेस कर रही है, आप वन करोड़ रुपीस क्यों चार्ज कर रही है, वो भी सिर्फ वन आवर के सेशन के। एंड सेम दूसरे लाइफ कोचेस के भी चैनल पे कमेंट्स आते रहते हैं कि मैडम आप तो इतना कम चार्ज करती है, अंजना मैम तो इतना ज़्यादा फीस लेती है, आप जेन्युइनली अच्छा काम कर रहे हैं, मैडम आप इतना कम चार्ज में सबको सिखा रहे हैं, मैम आप इतना आठ नौ घंटे में सिर्फ अपने हज़ार रुपये में सबको इतना सारा नॉलेज दिया। सो, ये क्वेश्चन तो सभी के माइंड में होते हैं कि अंजना मैम इतना चार्जेस क्यों लेती है। सो, आइए हम आपको बताते हैं कि वो इतना चार्ज क्यों लेती है। जैसे कि आपने वो ऑडियो में सुना कि महँगी चीज़ों का कितना वर्थ होता है, कितनी वैल्यू होती है, वैसे ही अंजना मैम को भी किसी ने उनकी वैल्यू बताई थी कि कैसे वो इतना वैल्यूएबल नॉलेज फ्री में बांट रही हैं यूट्यूब पे, कैसे वो सिर्फ ट्रिपल फाइव में वेबिनार्स ले रही हैं, वो भी eight eight nine nine hours के, और उसमें इतना सारा नॉलेज दे रही हैं लोगों को। सो, आइए हम आपको कुछ स्क्रीनशॉट्स दिखाते हैं। और जिसको भी वीडियो से समझ नहीं आ रहा है तो उनको पर्सनल सेशन तो लेना पड़ेगा, नहीं तो आपके चैनल पे सब कुछ आपने फ्री का अपलोड कर चुकी है। आपने सारे सब्जेक्ट का वीडियो डिटेल में एक्सप्लेन किया है सब वीडियोस में, अब फिर भी किसी को समझ नहीं आ रहा है तो पैसे दो पर्सनल सेशन के। सो, ये कुछ स्क्रीनशॉट्स थे जो वो लाइफ कोच ने अंजना मैम को सेंड किए थे जब उन्हें पता चला कि अंजना मैम इतना सारा नॉलेज सबको फ्री में बांट रही थी। फिर भी अंजना मैम ने उनके चार्जेस इंक्रीज़ नहीं किए। तो बाद में वापस से उन्होंने एक वीडियो के थ्रू अंजना मैम को समझाने की कोशिश की थी कि उनको क्यों अपने प्राइजेस इंक्रीज़ करना चाहिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं 16 मिनट्स पर अंजना मैम को नहीं समझा था कि उन्होंने क्या बोला है। तो जो आपने सबसे पहले ऑडियो सुना था वही वो लाइफ कोच ने उनको समझा कर भेजा था कैसे महँगी चीज़ों का वर्थ होता है, कि कैसे महँगी चीज़ों की वैल्यू होती है।
तो क्या ही उनकी चालाकी थी, क्योंकि उन्हें भी यही फील्ड में आना था, तो अंजना मैम के उन्होंने प्राइसेस बढ़वा दिए और ख़ुद उन्होंने कम प्राइस में रखा ताकि सारे लोग उन्हीं के पास आ जाएं। बट उससे हुआ ही क्या, जो सारे लोग थे जो कम प्राइसेस में लेना चाहते थे वो उनके पास चले गए और सारे क्लासी पीपल अंजना मैम के पास आ गए। एंड गाइज, आप सभी को पता है कि रास्ते का माल सस्ते में, जब आप रास्ते से कोई माल लेंगे तो वो आपको हमेशा सस्ते में ही मिलेगा। और आप जब मॉल में जाएंगे तो ब्रांडेड चीज़ें होंगी, वो आपको महंगी ही मिलती है, उसकी एक वैल्यू होती है, उसकी एक वर्थ होती है। एंड वैसे ही अगर हम मॉल से कोई बैग लेने जाएंगे ब्रांडेड वाला या फिर कोई वॉच लेने जाएंगे तो वो महंगी ही मिलती है। और वैसी ही सेम वॉच और बैग आपको सड़क पे भी मिल जाएगा, बट वो डुप्लीकेट होता है और सस्ते में मिल जाता है। और सेम अगर हम अब्राहम हिक्स का सेमिनार हो गया या जो डिस्पेंजा का सेमिनार हो गया, दीपक चोपड़ा, नेविल गोडार्ड, इन सबके सेमिनार में जाएंगे तो वो आपको महंगा ही मिलेगा। और अगर आप इन सभी का चुराया हुआ कंटेंट कॉपी करके यूट्यूब पे डाल देंगे फ्री में तो आपको सस्ता ही मिलेगा। बट ओरिजिनल तो ओरिजिनल होता है और कॉपी और चुराया हुआ कंटेंट हमेशा सस्ता ही होता है। सो आई गेस आप सभी को आपके आंसर्स मिल चुके होंगे। तो आइए हम कुछ और स्क्रीनशॉट्स आपसे शेयर करते हैं। और जिसको वीडियो से समझ नहीं आ रहा है तो उनको पर्सनल सेशन तो लेना पड़ेगा, नहीं तो आपके चैनल पे सब कुछ आपने फ्री का अपलोड कर चुकी है। आपने सारे सब्जेक्ट का वीडियो डिटेल में एक्सप्लेन किया है सब वीडियोस में, अब फिर भी किसी को समझ नहीं आ रहा तो पैसे दो पर्सनल सेशन के। हाँ बिल्कुल, अब तो मैं भी सिर्फ मेंबर्स को रिप्लाई करने वाली हूँ यूट्यूब पे जैन से। फ्री में अब सिर्फ वीडियो ही मिलेगा, कितने दिन स्पून फीड करोगे ना। आई होप आप सभी को आपके आंसर्स मिल चुके होंगे कि अंजना मैम इतना चार्जेस क्यों लेती हैं। सो मिलते हैं in the next episode of Sudarshan Chakra जल्द ही। Thank you for watching.